Hello everyone, welcome back to the channel. Branch account चल रहा है और अभी तक हम लोगों ने cost price method, invoice price method अलग अलग हम लोगों ने बनाना सीखा है, नेट प्रॉफिट कैलकुलेट करना सीखा। आज हम लोग एक ऐसा क्वेश्चन सॉल्व करने जा रहे हैं। आज का जो टॉपिक है वो हम लोग डबल कॉलम branch account बनाएंगे, जिसमें कि ब्रांच तो एक ही होंगे लेकिन एक Cost Price का कॉलम होगा, एक Invoice Price यानी Selling Price का कॉलम होगा, और एक ही branch account बना करके दोनों मेथड को हम लोग अप्लाई करके प्रॉफिट कैलकुलेट करना सीख लेंगे आज हम लोग। मज़े की बात यह है कि दोनों ही कॉलम, दोनों ही अलग-अलग मेथड को एक branch account में अप्लाई करके हम लोग ये भी सीख लेंगे कि नेट प्रॉफिट जो है यानी ब्रांच का किसी एक पर्टिकुलर ब्रांच का नेट प्रॉफिट उतना ही आता है, और हम लोग वो आज एक क्वेश्चन से क्वेश्चन के माध्यम से सीखेंगे। आइए, क्वेश्चन आपके सामने है, आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं। जनरल मर्चेंट लिमिटेड कानपुर का एक ब्रांच है, सेल्स ब्रांच इन इलाहाबाद। तो कानपुर का ये बिजनेस है और इनका एक ब्रांच है इलाहाबाद, तो हम लोग को इलाहाबाद branch account बनाना होगा। All the goods and charges sent by the head office, cost plus, देखिए कॉस्ट प्लस 33 एंड 3% पर माल भेजा जाता है, यानी Cost plus profit पर माल भेजा जाता है, यानी Invoice Price हो गया ये, जो कि है आपका 100 प्लस 33.33, 1/3 यानी 33, तो ये हो गया आपका 133.33। लोडिंग, लोडिंग हम लोग करना पड़ेगा 33.33 बाय 133.33, ऊपर वन एक थर्टी थ्री है, नीचे 100 में तीन थर्टी थ्री पॉइंट थ्री थ्री है और एक हम लोगों ने ऐड कर दिया तो इसमें 4 हो गया है, तो ये काट करके कैंसिल करके 1/4 हो जाएगा। जितने भी गुड्स हैं वो आपके ओपनिंग स्टॉक हो, क्लोजिंग स्टॉक हो, goods sent हो या रिटर्न हो, उसके साथ लोडिंग हम लोग को 1/4 ही करके चलना होगा। आगे देखिए, necessary advice sent to the head office. हम लोग को branch account बनाना है Invoice Price मेथड यानी Selling Price मेथड से और Cost Price मेथड से, डबल कॉलम मेथड से हम लोग को बनाना है। ईयर 2014-15 हमारे पास है। ये रहा opening stock, opening debtor, good sent, और head office ने ब्रांच को इन सारे एक्सपेंसेस के लिए कुछ पैसा भी कैश भी भेजा है। Cash sent to head office, branch ने माल बेच करके पैसा कलेक्ट करके head office को भेजा है, यानी cash remitted to head office by the branch. ये रहा आपका, ये क्लोजिंग स्टॉक है, क्लोजिंग डेटर है, और 31 मार्च को एक फर्नीचर परचेज किया गया है। देखिए ध्यान दीजिएगा, 31 मार्च को एक फर्नीचर परचेज किया है थर्टी फर्स्ट मार्च को ब्रांच ने एक फर्नीचर परचेज किया with the permission of head office. तो ये वाला जो बात है कि ब्रांच ने जो फर्नीचर परचेज किया है, तो ब्रांच अपने यहाँ से, ब्रांच के पास जो पैसा कलेक्ट हुआ होगा माल बेच करके, डेटर से कलेक्ट करके, उस पैसे से ब्रांच ने एक फर्नीचर खरीद लिया है और जो कैश हेड, ब्रांच ने head office को सेंड किया है, यानी the cash remitted by branch to head office, उस पैसे से फर्नीचर का पैसा जरूर ब्रांच ने काट लिया होगा और काट करके ही पैसा भेजा होगा, इसलिए अलग से उस फर्नीचर का एंट्री हम लोग को कहीं नहीं करना है। हाँ, ये बात है कि जब हम लोग branch account बनाएंगे तो क्रेडिट साइड में बॉटम नीचे में बिल्कुल हम लोग by balance CD closing closing assets का जो हम लोग एंट्री डालेंगे उसमें फर्नीचर भी एक आ जाएगा कि फर्नीचर भी एसेट्स है। आगे एक देखिए, depreciation furniture to ten percent per annum. Furniture पर टेन परसेंट का जो डिप्रिसिएशन है हम लोग को अप्लाई नहीं करना है। क्यों? क्योंकि थर्टी फर्स्ट मार्च को at the end of the closing year, यानी साल के आखिरी दिन एंडिंग डेट को हम लोगों ने ये फर्नीचर बाय किया है, परचेज किया है ब्रांच ने, भले वो बिजनेस का ही, हमारे head office का ही एसेट्स है। तो जब एंडिंग डेट को हम लोगों ने परचेज किया है तो वो कितना दिन यूज़ हुआ, एक दिन भी तो यूज़ नहीं हुआ ढंग से, तो इसलिए इस पर डेप्रिसिएशन हम लोग चार्ज नहीं करेंगे। डेप्रिसिएशन वाला पार्ट को आप इग्नोर करके चलेंगे। चलो जी, अब हम लोग branch account बनाते हैं। बड़ा ही शानदार क्वेश्चन है, एक ही क्वेश्चन में बहुत कुछ हम लोग को सीखने को मिलेगा आज। Branch account का फॉर्मेट पहले जैसा, Allahabad branch account at the end of 31st March 2015, double column branch, double column branch account हम लोग बनाएंगे, यानी एक कॉलम होगा आपका invoice price के लिए और एक कॉलम होगा Cost Price के लिए। Particulars, cost price, invoice price. Particulars, cost price, invoice price. सबसे पहले डेबिट साइड में हम लोग सारे ओपनिंग एसेट्स को ट्रांसफर करते हैं टू बैलेंस बीडी, सारे ओपनिंग एसेट्स आ जाएंगे। तो स्टॉक और डेटर दो ही एसेट्स हैं, स्टॉक और डेटर, स्टॉक और डेटर्स। देखिए ये invoice price में है, है ना, ये दो, ये जो स्टॉक है ये आपका invoice price में है, यानी जब भी क्वेश्चन में आपको cost plus profit में अगर भेजा जा रहा है माल तो जनरली invoice price में ही रहता है, और अगर Cost Price में हो अगर वो, आ, वो आपका स्टॉक, तो क्वेश्चन में वो डिटेल डला रहता है कि Cost Price में है, जैसे कि हम लोगों ने पिछले क्वेश्चन में देखा था। खैर, तो स्टॉक है बारह हज़ार का, डेटर है पंद्रह सौ रुपये का। स्टॉक बारह हज़ार का है, पंद्रह सौ रुपये का डेटर है। देखिएगा आप ध्यान से, हम लोग साथ साथ काम करेंगे, या फिर एक पहले कर लेते हैं हम लोग invoice price वाला। फिर हो गया आपका good send to branch eighty thousand, to good send to branch eighty thousand, अस्सी हज़ार रुपये का माल head office ने ब्रांच को सेंड किया है। Cash remitted, sorry cash send to branch for these expenses, ये तीन हज़ार दो सौ रुपये का, चार हज़ार आठ सौ रुपये का, दो expenses to cash account. Rent rates and taxes, rent rates and taxes के लिए कुछ पैसे, सैलरी एंड वेजेस के लिए, सैलरीज एंड वेजेस के लिए ये है तीन हज़ार दो सौ, चार हज़ार आठ सौ। Cash send to head office, branch ने एक लाख तेईस हज़ार दो सौ रुपया भेजा है, एक लाख तेईस हज़ार दो सौ। जिस क्वेश्चन में by cash account cash remitted, remitted भेजा गया है, जिस क्वेश्चन में आपको क्लियरली ये अमाउंट मेंशन है अलग से कि cash remitted by branch to head office, यानी कैश इतना भेजा गया है ब्रांच के द्वारा head office में, तो ऐसे क्वेश्चन में कैश सेल्स और कैश रिसीव्ड फ्रॉम debtors का अमाउंट कैलकुलेट करने का जरूरत नहीं है। और अगर कहीं क्वेश्चन में गिवन भी हो तो हम लोग को उसको ऐड करके इंडिविजुअली मेंशन करने का जरूरत नहीं है, क्योंकि ये जो कैश रिमिटेड है ना, ये सारा कैलकुलेशन करने के बाद ही ये अमाउंट, ये फिगर आपको आता है कैलकुलेट करने के बाद, तो ये अमाउंट हम लोग डाल देंगे। चलो जी, अब है क्या, हम लोग हेड, अभी हम लोग Invoice Price वाले कॉलम में लिख रहे हैं, Cost Price वाले में कैसे करेंगे, अमाउंट डालेंगे, अभी हम लोग सीखेंगे। स्टॉक और debtors, अब हमारा क्लोजिंग स्टॉक और डेटर है, by balance CD, stock, debtors, और हम लोगों ने जो फर्नीचर खरीदा है, फर्नीचर भी तो होगा ही फर्म में, स्टॉक, डेटर, फर्नीचर, सारा काम हो गया। चौदह हजार आठ सौ, सोलह सौ, चौदह हजार आठ सौ, सोलह सौ और आठ सौ रुपये का हमारा फर्नीचर है। चलो जी, अब ध्यान से देखो आप, अब हम लोग सारा काम हम लोगों ने कर लिया है और डेप्रिसिएशन हम लोग को चार्ज करना ही नहीं है, क्योंकि एंडिंग डेट को ब्रांच ने एंडिंग डेट को फर्नीचर खरीदा है। डेप्रिसिएशन तो एक साल जब हम लोग यूज़ कर लेंगे तभी ना चार्ज करेंगे, ये तो एक ही दिन हुआ है, तो डेप्रिसिएशन चार्ज हम लोग को नहीं करना है। चलो जी, Invoice Price वाले कॉलम में हम लोगों ने सारा एंट्री कर दिया है। Cost Price वाले कॉलम में कैसे एंट्री करना है आइए देखते हैं फटाफट से। देखो जी, अच्छा एडजस्टमेंट हम लोग का जो है यानी लोडिंग हम लोग करना है कितना, तो 33.33 profit है आपका आउट ऑफ 133.33, यानी Cost plus profit. कॉस्ट है 100, let we have cost 100 plus profit 33.33 means 133.33। 133 तो एक हो गया, 133.33 में 433 है तो ये हो गया 1/4। पहले भी हम लोगों ने देखा हर जगह लोडिंग 1/4 करेंगे। देखिए 12,000 का जो गुड्स है, अच्छा Cost Price मेथड और Invoice Price मेथड में डिफरेंस बस एक ही है। Cost Price मेथड में जो जितने भी गुड्स हैं वो Invoice Price में होंगे, यानी सेलिंग प्राइसेस में होंगे, यानी Cost plus profit वाले वैल्यू में होंगे। और Cost Price वाले जो कॉलम हैं इसमें सारे जो गुड्स हैं वो Cost Price में होंगे। एक्सपेंसेस और ओपनिंग एसेट्स और क्लोजिंग एसेट्स जो है ये पहले जैसे ही होंगे। हाँ, स्टॉक का तो भाई वो प्राइस वाला वो झंझट है ही है कि ये Invoice Price में होंगे, वो Cost Price में होंगे। लेकिन बाकी जो एसेट्स है जैसे कि debtors हो, फर्नीचर हो, कैश हो, जो कैश सेंड किया गया है, uh, for expenses from head office to branch, और जो कैश सेंड किया गया है from, uh, cash remitted, uh, to, uh, head office by branch, इसमें कोई चेंजेस, कोई फेरबदल नहीं होने वाले हैं। आप ध्यान से देखिए, तो स्टॉक यानी जितने भी गुड्स है उसको Cost Price में हम लोग डाल लेंगे, बाकी खर्चे बाकी के जो भी आइटम्स है उस सेम वैल्यू में रहेंगे। तो ये हो गया Cost Price मेथड। देखिए बड़ा मज़ेदार बात है, स्टॉक बारह हज़ार रुपये का, ध्यान से देखिए बारह हज़ार रुपये का स्टॉक है, इसमें वन फोर्थ यानी थ्री थाउजेंड जो है ये आपका profit इसमें इंक्लूड है, थ्री थाउजेंड निकाल देंगे तो ये हो जाएगा आपका कॉस्ट, यानी ये नाइन थाउजेंड का आपका हो जाएगा Cost Price. बस इतना ही करना है हम लोगों को। debtors जो है ये आपको पंद्रह सौ रुपया पहले जैसा ही रहेगा, debtors हम लोगों का पंद्रह सौ रुपया पहले जैसा ही रहेगा। goods sent to branch जो है अस्सी हज़ार रुपये का जो भेजा गया है तो अस्सी हज़ार का वन फोर्थ कर देंगे, ये ट्वेंटी थाउजेंड, तो ट्वेंटी थाउजेंड हम लोग profit वाला हिस्सा माइनस कर देंगे तो ये हो जाएगा सिक्सटी थाउजेंड, साठ हज़ार रुपये का गुड्स हो जाएगा। और ये जो दो एक्सपेंसेस है, एक्सपेंसेस कैश के फॉर्म में जो भेजा गया है head office से ब्रांच को, उतना ही रहने वाला है। इधर आइए, कैश जो रेमिटेड ये इतना ही रहने वाला है। ये स्टॉक जो चौदह हज़ार आठ सौ रुपये का है इसको भी हम लोग एडजस्ट करना पड़ेगा, इसका वन फोर्थ करना पड़ेगा, चौदह हज़ार आठ सौ, चौदह हज़ार आठ सौ, तीन हज़ार सात सौ कम कर लेना होगा, ये हो जाएगा ग्यारह हज़ार एक सौ, ये हो जाएगा ग्यारह हज़ार एक सौ रुपया। debtors क्लोजिंग सोलह सौ रुपया इतना ही रहने वाला है, फर्नीचर आठ सौ रुपया उतना ही का रहने वाला है, उतना का उतना ही। ये हो गया। तो Cost Price वाले मेथड में हम लोगों ने सारे जो भी अमाउंट है आपके, हम्म, सारे जो अमाउंट है आपके गुड्स वाले, इसको हम लोगों ने जो है Cost Price में रखा है, तो इसी को हम लोग बोलते हैं Cost Price मेथड। ठीक है, एक काम तो ये कर लिया हम लोगों ने, सारा एक्सपेंसेस आइटम हम लोगों ने ट्रांसफर कर लिया है। दूसरी बात क्या है कि जो Invoice Price वाला जो कॉलम है, यानी दिस कॉलम, Invoice Price वाला जो कॉलम है, इसमें तो भाई गुड्स हमारा सारा का सारा Invoice Price में है, तो इसमें हमारा जो profit है वो हमारा प्योर एकदम जो नेट profit बोलते हैं वो तो कैलकुलेट नहीं हो पाएगा, इसका लोडिंग करना पड़ता है। तो Invoice Price वाले जितने भी गुड्स हैं हमारे, चाहे वो आपका goods sent हो, ओपनिंग या क्लोजिंग स्टॉक हो या रिटर्न हो, सबका लोडिंग करना पड़ेगा। लोडिंग पहले जैसा करेंगे। ओपनिंग स्टॉक का लोडिंग हम लोग क्रेडिट साइड में करेंगे, लिखेंगे बाय लिखेंगे by stock reserve, by stock reserve account. तो ये जो बारह हज़ार का जो लोडिंग है, अच्छा लोडिंग हम लोग करना है वन फोर्थ, तो बारह हज़ार जो आपका ओपनिंग स्टॉक है इसका वन फोर्थ लोडिंग कितना हो जाएगा, तीन हज़ार रुपया, यानी profit वाला अमाउंट कैलकुलेट कर लेंगे जो मार्जिन है, cost plus profit. तो profit को अलग करना है, जो profit का जो अमाउंट अलग करेंगे इसी को लोडिंग, लोडिंग करना बोलते हैं। और ओपनिंग स्टॉक के लिए स्टॉक रिजर्व लिखते हैं। ये तीन हज़ार का लोडिंग हो गया हमारा, सॉरी ये, ओहो, ये हम लोग invoice price वाले कॉलम में लिखेंगे जी। चलो invoice price वाले कॉलम में लिखेंगे, Cost Price तो ऑलरेडी Cost Price में ही है। आगे आइए, debtors का नहीं करना है, goods sent. तो goods sent जो अस्सी हज़ार रुपया है इसका लोडिंग वन फोर्थ अगर हम लोग करेंगे तो by adjustment of good sent, इसका लोडिंग goods sent का, इसका लोडिंग करेंगे एटी थाउजेंड का वन फोर्थ ट्वेंटी थाउजेंड, ये भी लोडिंग हो गया ट्वेंटी थाउजेंड का। दो ही गुड्स है। क्रेडिट साइड में आइए, क्रेडिट साइड में आपका एक क्लोजिंग स्टॉक, ये गुड्स है चौदह हज़ार आठ सौ, इसका हम लोग लोडिंग करेंगे वन फोर्थ। क्लोजिंग स्टॉक के लिए जो लोडिंग करेंगे उसको हम लोग बोलते हैं स्टॉक रिजर्व। ओपनिंग का क्लोज, ओपनिंग का लोडिंग अपोजिट साइड, क्लोजिंग का इधर opposite side, to stock reserve loading चौदह हज़ार आठ सौ का वन, तीन हज़ार सात सौ रुपया भी हम लोगों ने किया था, तीन हज़ार सात सौ। याद रखिएगा ये आपको invoice price वाले कॉलम में ही लिखना है। तीन हज़ार सात सौ इधर हो गया लोडिंग और ये दो हो गया इधर। अब हम लोग टोटल लगाएंगे, अब हम लोग टोटल लगा लेंगे तो invoice price वाले का क्रेडिट साइड का, invoice price वाले का क्रेडिट साइड का टोटल हो जाएगा one sixty three four hundred, one sixty three four hundred, one sixty three four hundred. तो profit हमारा ये आ जाएगा fifty eight thousand two hundred, fifty eight thousand two hundred का profit हो जाएगा। इसको हम लोग बोलेंगे to profit transfer to general PL account.
चलो जी, अब Cost Price वाला का अगर हम लोग टोटल करें तो one thirty six seven hundred, one thirty six seven hundred, one thirty six seven hundred. Profit आपका यानी क्रेडिट साइड के टोटल में से डेबिट का ये सारा एक्सपेंसेस अगर लेस करें तो fifty eight thousand two hundred profit आएगा। अब आप देखिए दोनों ही मेथड में हम लोगों ने देखा कि profit हमारा उतना ही आ रहा है। पहले, पहले भी हम लोगों ने ऐसा क्वेश्चन सॉल्व करना सीखा है, देखा है, लेकिन आज के जो मेथड, आज के क्वेश्चन में जो है सेम एक ही क्वेश्चन के दो अलग-अलग ब्रांच, मतलब एक ही ब्रांच के दो अलग-अलग हम लोग अमाउंट का कॉलम बना लेंगे with the name of cost, uh, price and, uh, invoice price, और दोनों का profit हम लोग एक ही मेथड से, दोनों मेथड से एक ही branch account बनाकर कैलकुलेट कर सकते हैं। कैसे, आप देख रहे हैं। चलो जी, तो अब आप इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए। क्वेश्चन, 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 चलो जी क्वेश्चन का भी स्क्रीनशॉट ले लो फटाफट से। तो आज हम लोगों ने ये क्वेश्चन सॉल्व कर लिया है। अब आज हम लोग यही करते हैं, फिर नेक्स्ट वीडियो में हम लोग कुछ, अ, नेक्स्ट मेथड या दूसरे क्वेश्चन के साथ मिलते हैं। आज के लिए इतना ही। और कुछ बच्चे जो है, अ, स्टूडेंट्स, अ, कमेंट सेक्शन में बार-बार कह रहे हैं कि सर हम लोग का एग्ज़ाम जल्दी आने वाला है तो branch account को जल्दी से, अ, कंप्लीट कर दिया जाए। तो मैं कोशिश करूंगा, मैंने कमेंट भी किया है, दो तीन दिन में मैं सारा जितने भी वीडियोस होने वाले हैं मैक्सिमम सिलेबस कंप्लीट करने के लिए सारे वीडियोस मैं एक दो से तीन दिन में, मतलब कल या परसों तक मैं सारा वीडियोस अपलोड कर दूंगा। तो आज इतना ही हम लोग करते हैं। वीडियो को आप लाइक करें, फ्रेंड्स को शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Take care, bye.